हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment पर आपका स्वागत है। दोस्तों, चतुर्थी तिथि हर महीने में दो बार आती है, एक शुक्ल पक्ष में, दूसरी कृष्ण पक्ष में। शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को विनायकी चतुर्थी कहते हैं और कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को सकट के नाम से जाना जाता है। लेकिन माघ मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी का विशेष महत्व है, इसे सकट चौथ के नाम से जाना जाता है। साल 2023 में माघ मास की सकट चौथ 10 जनवरी को है। इस सकट चौथ को अन्य कई नामों से जाना जाता है, जैसे संकष्टी चतुर्थी, तिलकुट चतुर्थी, संकटा चौथ और तिलकुट चौथ। दोस्तों, सकट का मतलब है संकट हरि है, यानी संकटों का हरण करने वाली चतुर्थी। इस व्रत व्रत से विघ्नहर्ता गणेश बड़े प्रसन्न होते हैं। महिलाएं अपने पुत्रों की मंगल कामना और दीर्घायु के लिए इस दिन निर्जला व्रत रखती है। भगवान गणेश की प्रथम पूज्य देवता के रूप में आराधना की जाती है। किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत से पहले भगवान गणपति की आराधना की जाती है। सकट चौथ में भी भगवान गणेश की पूजा के साथ उपवास रखा जाता है और कथा सुनाई जाती है। इस दिन महिलाएं सुबह स्नान के पश्चात निर्जला व्रत रखती हैं। चंद्र दर्शन के बाद उपवास तोड़ सकते हैं। कई स्थानों पर महिलाएं इस दिन कुछ नहीं खाती। वहीं कुछ स्थानों पर महिलाएं व्रत तोड़ने के बाद खिचड़ी, मूंगफली और फलाहार करती हैं। इस दिन शकरकंद खाने का सबसे ज़्यादा महत्व होता है। इसी दिन भगवान गणेश अपने जीवन के सबसे बड़े संकट से निकलकर आए थे, इसलिए इसे सकट चौथ कहा जाता है। एक बार माँ पार्वती स्नान के लिए गई तो उन्होंने दरबार पर गणेश को खड़ा कर दिया और किसी को अंदर नहीं आने देने के लिए कहा। यहाँ तक कि भगवान गणेश ने अपने पिता शिव को भी अंदर आने से रोक दिया। भगवान शिव क्रोधित हो गए और उन्होंने अपने त्रिशूल से गणेश का सिर धड़ से अलग कर दिया। पुत्र का यह हाल देखकर माँ पार्वती विलाप करने लगी और अपने पुत्र को जीवित करने का हठ करने लगी। जब माँ पार्वती ने शिव से बहुत अनुरोध किया तो भगवान गणेश को हाथी का सिर लगाकर दूसरा जीवन दिया गया और गणेश गजानन कहलाने लगे। इस दिन से भगवान गणपति की प्रथम पूज्य के रूप में आराधना की जाने लगी। तभी से यह तिथि गणपति पूजन की तिथि बन गई। इस दिन भगवान गणेश की पूजा करने से सबकी मनोकामना पूरी होती है।
पूजा के बाद शाम को चंद्रमा को अर्घ्य देकर ही व्रत तोड़ा जाता है। चंद्रमा को शहद, रोली, चंदन और रोली मिश्रित दूध से अर्घ्य दें। कुछ स्थानों पर व्रत तोड़ने के बाद महिलाएं सबसे पहले शकरकंद का प्रयोग करती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में मैंने आपको सकट चौथ से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह से शेयर करें ताकि सबको सकट चौथ के बारे में पता चल सके। कमेंट बॉक्स में आप हमें सकट चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं या जो भी इस व्रत के बारे में कहना चाहते हैं, आप लोगों की राय है, आप लोग हमें कमेंट सेशन में लिख के ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, ऐसी ही वीडियोस आप फेसबुक पर पाने के लिए मेरे Facebook page RK Mix Entertainment को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।